जब सबके सामने एश्वर्या की बेटी ने सल्मान खान को कहा पापा देखते रहे गए अभिशेक बलिवुड सुपरस्टार सल्मान खान और एश्वर्या राहे कभी एक दूसरे के काफी करीब रहे ये बात किसी से छिपी नहीं है बलिवुड फिल्मों की तरहें दोनों के किस से भी काफी मशूर रहे ब्रीक अप के बाद भी सल्मान का नाम एश्वर्या से जोड़ा जाता रहा है दोनों एक बार फिर कब सुर्खियों में आये जब एश्वर्या और अभिशेक की बेटी ने उन्हें पा कहकर बुलाया दरसल ये वाक्या एक फिल्म फियर अवार्ड के दौरान का है जब आराध्या बचन अपना बेस्ट डेव्यू अवार्ड लेने के लिए स्टेज़ पर पहुँची थी पहली लाइन में बैठे अभिशेक और एश्वार्या बेटी की इस काम्याबी से खुशी से तालियां बजा रहे थे लेकिन तब सभी चौक गए जब एश्वार्या बेटी को पुरुसकार देने सल्मान पहुचे इस दोरान अवार्ड लेने के बाद आराध्या ने सल्मान को थैंक्स पा कहा तब अभिशेक और एश्वी मुस्कुराने लगे उस दोरान वहां मौझूद सभी लोगों को वो वक्त भी याद आ गया जब एक अवार्ड लेते समय एश्वार्या ने दिगजेक ट्रेस रेखा को थैंक्स मा कहा था गहर तलब है कि सल्मान और हैश की फ्रेम कहानी साल 1997 में शुरू हुई सल्मान उस वक्त सुपरस्टार बन चुके थे जब अक अश्वार्या ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने के बाड़ बॉलेवुड में एंट्री भी की थी ये वो दोर था जब सल्मान का दिल सुमी अली के लिए धर्टता था लेकिन उसी वक्त सल्मान की नजर एश्वार्या पर पड़ी सल्मान का दिल कब सुमी को छोड़ कर एश के लिए धर्टने लगाई ये खुद सल्मान को भी नहीं पता चला एक वेब साइट पर दिये एक इंटर्व्यू में सुमी ने खुलासा किया था कि एश्वार्या की वजए से उनका और सल्मान का रिष्टा तूट गया सुमी इतनी आहत हुई थी कि वो हिंदुस्तान छोड़ कर चली गी